Hello guys, a very warm good morning to all of you. This channel is not only for Nitish, this channel is for loving brother Nitish Kumar. Welcome back to Nitish Commerce Classes as well as Business Tips and Commercial Tips. दोस्तों, अगर आप पैन कार्ड का Aadhar Card se link नहीं कराए हैं तो आपका पैन कार्ड हो जाएगा इनएक्टिव। SBI Bank का यह है आपका फैसला। अगर आप कराना चाहते हैं तो कब तक है इसका डेडलाइन, कब तक है इसका अंतिम तारीख, कितना देना पड़ेगा आपको फीस एक्टिव कराने के लिए, और अगर आप एक्टिव नहीं कर, अगर आप अभी तक लिंक नहीं करवाए तो क्या-क्या समस्याएं, क्या-क्या परेशानी आ सकती है, इन तमाम चीजों के बारे में बताने वाला हूं। तो वीडियो के अंत तक बने हुए रहिएगा और चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह से फुटफुल कंटेंट आप लोग को मिलती रहती है। और दोस्तों, अगर आप मैट्रिक पास किए हैं या आपके कोई बच्चे हैं तो आप लोग के लिए मैं कॉमर्स शुरुआत से पढ़ा रहा हूं, जिसके अंतर्गत मैं आप लोग के लिए प्लेलिस्ट क्रिएट कर दिया गया, क्रिएट कर दिया हूं, जिसके अंदर Accounting Terms और Accounting क्या होता है, इन तमाम चीजों को वीडियो में अपलोड कर चुका हूं। तो प्लेलिस्ट में जाकर एंजॉय कर सकते हैं। चलते हैं दोस्तों, बिना समय को वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं। अगर आपका पैन कार्ड का आधार से अगर लिंक नहीं हुआ है तो आपका लिंक हो जाएगा आपका इनएक्टिव। यह है आपका रूल। तो दोस्तों, ये आपका जो है इनएक्टिव हो जाएगा। अगर आप एक्टिव कराना चाहते हैं, पैन कार्ड को Aadhar Card se link करवाना चाहते हैं, तो इसका डेडलाइन जो तारीख दिया गया है 30 june दिया गया है। और दूसरा सवाल का आंसर है कि अगर आप करवाना चाहते हैं Aadhar Card से पैन कार्ड का मतलब लिंक करवाना चाहते हैं तो आपको एक हजार रुपया फीस देकर आप करवा सकते हैं। अब तीसरा सवाल कि क्या-क्या समस्या, क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकती है अगर आप एक्टिव नहीं करवाए हैं तो। तो छह समस्या है जो आपके लिए बहुत ही बड़ा है। तो सबसे पहला समस्या है कि अगर आप 5 लाख रुपया से ज्यादा का सोना नहीं खरीद सकते हैं, अगर आपका इनएक्टिव नहीं हुआ है तो आप 5 लाख रुपया से ज्यादा आप सोना नहीं खरीद सकते हैं। दूसरा दोस्तों, अगर आप बैंकों से 50,000 विड्रॉल करना चाहते हैं या उससे नहीं, 50,000 से ज्यादा या उससे निकालना चाहते हैं तो आप ये भी आप नहीं कर सकते हैं। बैंकों से 50 से ज्यादा डिपॉजिट विड्रॉल नहीं कर पाएंगे। तीसरा, आप टैक्स रिटर्न जो है फाइल भी नहीं कर पाएंगे। चौथा, अगर म्यूचुअल फंड या वित्तीय योजनाओं में निवेश नहीं कर पाएंगे, यह है चौथा आपका बिग प्रॉब्लम। और पांचवा, किसी भी तरह का फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में दिक्कत हो सकती है और शासकीय योजना का फायदा लेने में भी ये दिक्कतें आएगी। तो ये छह प्रॉब्लम आपके लिए बहुत ही बड़ा समस्या खड़ी हो जाएगी। इस कारण अगर आपका अकाउंट है एसबीआई में, तो आप जल्द ही 30 june के अंदर आप एक्टिव करवा ले, Pan Card ko Aadhar Card se link करवा ले, ताकि आपको किसी भी तरह का समस्या झेलने को ना मिले। तो ये था दोस्तों आप लोग के लिए फ्रूटफुल आपका लेटेस्ट अप टू डेट। और अभी तक अगर मेरा ब्लॉग चैनल नहीं देखें तो आप ब्लॉग चैनल जिसका नाम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया, वहां से जाकर आप मेरा लाइव का आप इंजॉय कर सकते हैं। तो जाते जाते एक एमसीक्यू क्वेश्चन मैं पूछा करता हूं। आज का क्वेश्चन ये है कि SBI Bank कौन कौन बैंकों से मिलकर बनी है, आप लोग जाके चेक करके बताइएगा, इस प्रश्न का आंसर बताइएगा, मैं आप लोग का वेट करूंगा। तो ठीक है दोस्तों, इस चैनल से जुड़ने के लिए, अपने समय समर्पित करने के लिए हृदयपूर्वक धन्यवाद।